अब देखो बच्छों, question number 15 में ही कह रहे हैं, तुम्हारे पास 2 AP गिविन हैं, एक है 63, 65, 67 and it goes on, दूसरा है 3, 10, 17 and again it goes on, ठीक है, तुम्हें बताना है कौन सी term दोनों की same आईगे, equal आईगे, तो हम suppose कर लेते हैं, let the term be, let nth term be equal, ठीक है, यह term दोनों की equal है, हमने suppose कर ली, ठी तो nth term का formula क्या है, an is equal to a plus n minus 1d, यही formula लगाओ, इस series में बच्छों, क्योंकि nth term equal है, तो मैं लगा देती हूं, a plus n minus 1d, यहाँ पर a, और इसकी भी यही equal है, इसको भी a plus n minus 1d कर दो, ठीक है, यहाँ पर देखो, first term is 63, तो मैं लिख देती हूं 63 plus n, तुमको बताना है, ठीक यहाँ पर d का इस series है, 65 minus 63, this is 2, इधर की तरफ आचाओ, यहाँ पर first term is 3, plus n minus 1, difference क्या है, 10 minus 3 is 7, यहाँ पर difference है, 7 का, ठीक है, यह हो जाएगा, 63, चलो इसको पूरा लिख लेते हैं, bracket open कर दो, 2n minus 2, this is equal to 3 plus 7n minus 7, ठीक है, मैं ने ब्रैकेट को open कर लिया, ठीक है, आप देखो, यह कितना है, 63 है, और यहाँ पर 3 है, यह 3 धर ला तो यह 60 हो जाएगा, 63 minus 3, 60 हो गया, अब 60 minus 2, ठीक है, यहाँ पर क्या है, 7n, minus 7 इधर ले लो तो यह जाएगा, plus 7, ठीक है, मैं एक तरफ numbers कर लेते हैं, एक तरफ सारी, यह कर लेते हैं, ठीक है, यह 2n है, इसको इधर ले लो, तो यह हो जाएगा, minus 2n, ठीक है, यह हो जाएगा, तुम्हारे पास, 58, 58 में से, ठीक है, तो यह तुम्हारे पास आजाएगा, 58 plus 7, तो यह हो जाएगा, 65, this is equal to 5n, ठीक है, तो यहाँ से आपके पास n कितना आ जाएगा, 5 को division में ले लो, ठीक है, यह multiplication में, division में हो जाएगा, तो n is equal to 5 and the y, 5 threes are 15. तो यहाँ पर इसका 13th term जो होगी बच्चो, that will be equal. ठीक है, clear है? 13th term will be equal. अब चलो question number 16 पे.